तो आज का हमारा सवाल है काइनेमेटिक्स से। तो स्टार्ट करते हैं। A balloon starts rising vertically upward from ground with a constant acceleration 1.25 meter per second square. हमको एक्सेलरेशन दे रखा है, वो भी कांस्टेंट एक्सेलरेशन बोला है। और जहाँ पे कह दे कांस्टेंट एक्सेलरेशन तो यानी हम न्यूटन की तीनों इक्वेशन लगाने के लिए वैलिड है, है ना। तो यहाँ पे हम न्यूटन की तीन इक्वेशन लगा सकते हैं। तो आगे ये कह रहा है आफ्टर एट सेकेंड, आठ सेकेंड के बाद a stone is dropped from it, find out displacement. पहला displacement of the stone after releasing it, release करने के बाद उसका डिस्प्लेसमेंट बताना है। तो चलिए निकालते हैं, हमें निकालना है एस, तो यानी ये। अब हमसे कह क्या रहा है, एक बैलून है, है ना, ये ऊपर जा रहा है, एक्सेलरेशन 1.25 मीटर पर सेकेंड। अब हमसे कह रहा है आठ सेकेंड के बाद, यानी t is equals to eight second के बाद ये यहाँ से कुछ डिस्टेंस ट्रेवल कर लेगा, है ना। तो उस डिस्टेंस पे इसकी वेलोसिटी क्या होगी। तो पहली चीज़ तो v is equals to U plus A T, है ना। इनिशियल वेलोसिटी हमसे कुछ कहा नहीं, कहा गया है स्टार्ट्स राइजिंग, यानी स्टार्ट कर रहा है तो इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो, तो v is equals to U और a क्या है 1.25, टाइम क्या है 8, तो हमारी वेलोसिटी क्या होगी एट फाइव ज़ा फोर्टी, एट टू सिक्सटीन, एट ट्वेंटी, एट वन एट नाइन टेन, टेन मीटर पर सेकेंड, है ना। तो जब ये एट सेकेंड पे इस हाइट पे होगा तब इसकी वेलोसिटी हमें पता चल गई एट। अब बैलून से इन्होंने कहा कि हमने एक स्टोन ड्रॉप किया। पहली चीज़ तो इन्होंने ये ड्रॉप किया स्टोन, तो इनिशियली बैलून जिस, ये एट नहीं सॉरी टेन है, इनिशियली ये टेन से ऊपर जा रहा है, इसकी इनिशियल वेलोसिटी बैलून की इतनी है। जब हम किसी चीज़ को ड्रॉप करेंगे तो वो उसी वेलोसिटी को एक्वायर करेगा, यानी उसी वेलोसिटी से चलेगा जो उसके सिस्टम की थी। ये सिस्टम से अभी अलग हो रहा है, हुआ नहीं है, है ना। तो अभी इसकी इनिशियल वेलोसिटी ऊपर ही डायरेक्शन में टेन मीटर पर सेकेंड है और अब ये बढ़ेगी नहीं क्योंकि ये सिस्टम से अलग होगा, है ना। अब इस पे ये एक्सेलरेशन ये वाला काम नहीं करेगा, इस पे एक्सेलरेशन काम करेगा स्मॉल जी, टेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर वाला, है ना।
तो अब ये इसकी इनिशियल वेलोसिटी टेन है ऊपर की तरफ, है ना, तो पहले तो ये ऊपर जाएगा स्टोन, पहले ये ऊपर गया तो एक पॉइंट ऐसा आएगा जहाँ पे इसकी वेलोसिटी ज़ीरो हो, है ना, उसके बाद ये नीचे आएगा, है ना। तो ये पहले ये डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, उसके बाद ये। अब ये आठ सेकंड में ये बैलून कितना ऊपर गया है ना, तो ये निकालने के लिए हम लगा दें न्यूटन की second equation, S is equals to U T plus half A T square. Initial velocity क्या थी, ज़ीरो, तो ये पूरा टर्म ही क्या हो गया, ज़ीरो। एक्सेलरेशन क्या था, वन पॉइंट टू फाइव। टाइम क्या था, आठ का whole square, sixty four, sixty four divide by two, thirty two, thirty two into one point two five, है ना। तो ये आ गया five two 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 four एक five two one two three five fifteen three two six seven three one three zero ten ten four, ये आ गया हमारा फोर्टी। तो ये फोर्टी मीटर इसने ये डिस्टेंस ट्रेवल की थी। अब ये यहाँ से यहाँ तक गया है, है ना, ये जो इसकी डिस्टेंस थी ये कितनी देर में ट्रेवल की, हमें टाइम नहीं पता है। पहली चीज़ टाइम निकालने के लिए हम v is equals to U plus A T लगा दें, है ना। फाइनल वेलोसिटी ज़ीरो हो रही है, इनिशियली इसके पास दस है, एक्सेलरेशन क्या होगा, माइनस का टेन, क्योंकि यहाँ पे इस पे जी लगने लगेगा जो कि नीचे है और वेलोसिटी इसके ऊपर है, तो दोनों का साइन अपोजिट, वेक्टर क्वांटिटी होती है वेलोसिटी और एक्सेलरेशन, जिसकी वजह से यहाँ पे नेगेटिव आ जाएगा, है ना। तो माइनस टेन टी, और ये इधर माइनस का टेन टी उधर जाएगा तो प्लस का टेन टी, तो ten T is equals to ten, T is equals to one second, यानी ये एक सेकेंड के लिए ऊपर गया है, उसके बाद नीचे आया है, है ना। तो ये एट सेकेंड में ये एस कितना ट्रेवल करेगा। तो यहाँ पे हम लगा दें फिर से S is equals to U T plus half A T square. Initial velocity यहाँ पे इसकी टेन है और टाइम एक सेकंड के लिए ऊपर गया है, और यहाँ पे माइनस इसलिए आएगा क्योंकि ये एक्सेलरेशन यानी जी जो कि इस पे नीचे लग रहा है, डायरेक्शन अपोजिट है, तो ये हाफ एक्सेलरेशन हमारा टेन, टाइम क्या हो गया वन का होल स्क्वायर टू फाइव ज़ा टेन, टेन माइनस फाइव ये आ गया फाइव, यानी ये फाइव मीटर ऊपर ट्रेवल करेगा और ये चालीस मीटर ऑलरेडी यहाँ से यहाँ तक ट्रेवल कर चुका है। हमसे पहले पॉइंट में कहा गया है डिस्प्लेसमेंट, तो पहली चीज़ ये जो स्टोन है यहाँ से ऊपर गया पाँच मीटर, फिर पाँच मीटर इसी पॉइंट पे नीचे आया, फिर उसके बाद ग्राउंड पे चालीस मीटर गया है, तो डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ फोर्टी मीटर, है ना। डिस्प्लेसमेंट हमारा क्या हुआ forty metre. ठीक है, ये पहला आंसर हो गया। ठीक, दूसरा क्या कह, तीसरा क्या कह रहा है, total distance travel by stone. Total distance क्या, पहली चीज़ यहाँ से ये पाँच मीटर ऊपर गया, फिर पाँच मीटर नीचे आया, फिर ये चालीस मीटर नीचे गया, तो टोटल डिस्टेंस इसकी कितनी हुई, five plus five plus forty, यानी फिफ्टी मीटर ट्रेवल किया इसने। डिस्टेंस फिफ्टी है, डिस्प्लेसमेंट फोर्टी है, डिफरेंस है। डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है हमारी, है ना, और ये डिस्टेंस क्या है हमारी, एक स्केलर क्वांटिटी है। ठीक है, तो ये हो गया। अब हमसे दूसरा पॉइंट क्या कह रहा है, तीसरा हो गया। दूसरा, time taken by stone to reach on ground, stone को धरती पे पहुंचने के लिए समय, है ना, तो टाइम, टाइम टेकन, तो ये एक तरीके से हमें टाइम ऑफ फ्लाइट नहीं कह रखा है। अगर गौर किया जाए, ये यहाँ से छोड़ा गया, उसके बाद ये यहाँ से ऊपर गया, ऊपर से फिर नीचे आया, इतनी देर ये हवा में ही तो रहा, और जितनी देर जो चीज़ हवा में रहती है वही तो उसका टाइम ऑफ फ्लाइट होता है, है ना। तो ये एक सेकंड के लिए हमने निकाला था यहाँ पे, एक सेकंड के लिए ऊपर गया, फिर एक सेकंड के लिए नीचे भी आया, और फिर आठ सेकंड ये डिस्टेंस ट्रेवल की थी, यानी टोटल टाइम कितना हुआ, one second plus one second plus eight second, यानी टेन सेकंड, यानी टेन सेकंड ये इसका टाइम टेकन हुआ, यानी इसका टाइम ऑफ फ्लाइट कितना हुआ, टेन सेकंड। अब हमसे कभी कभार नीट में केवल ये दो चीज़ें पूछ ली जाएंगी, डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस। वो करेंगे क्या, ये लिख देंगे dis-, find displacement and distance respectively, है ना। और पहला ऑप्शन क्या लिख देंगे, फिफ्टी मीटर एंड फोर्टी मीटर। अब देखिए ये फिफ्टी मीटर हमारी डिस्टेंस आई थी और ये फोर्टी मीटर डिस्प्लेसमेंट आई थी। इन्होंने क्या कहा, डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस रिस्पेक्टिवली, और चौथा ऑप्शन करेंगे forty metre and fifty metre. Displacement forty metre ये आया और डिस्टेंस हमारी फिफ्टी मीटर ये आया, है ना। ये ऑप्शन अरेंज करने का तरीका ये लास्ट में यहाँ पे भी गलती होती है, ठीक है। Thank you, hope you like the video.